आपका स्वागत है जीके की एक और क्लास में और आज का विशह है एनिमल सेंस या जानवर जिसे चीजों को महसूस करते हैं आईए इसके बारे में जाने जो सुने की शक्ती बहुत होती है उनसे लेकर के और जिनके पास करेंट या इलेक्रिसिटी डिटेक्टर है एनिमल्स हैव एन इंप्रेसिव एरे ओफ सेंसरी capabilities जानवरों के पास इन सारी चीजों को महसूस करने की छमता होती है nature has provided them these sensory capabilities प्रकरती ने इनको ऐसी छमता दी है ताकि वो सारी चीजों को महसूस कर सेके so that they can find food and shelter and be safe from enemy ताकि इससे जो है जानवर जो है अपने रहने के स्थान को अपने शिकारियों को और अपने खाने को खोश सके और उन सारी चीजों सो बच सके आई जानने इनके बारे में फस्ट वन इट यूजज़ इको लोकेशन तो डिटेक्ट आपस्टिकल्स प्रिडेटर्स एंड प्रे यह प्रतिधोनी तरंगे छोड़ता है जिससे यह चीजों को और अपने शिकारियों को और शिकार को इससे पहचानता है अपने नीचे ले जबड़े से एक आवाज निकालता है और जो आवाज है वो चीजों से टकरा कि वापस इसके सैंसर तकाती है और इसे वो पता लगा देता है कि चीजें क्या हैं और इस जानवर का नाम है डॉल्फिन इट यूजिस दर विसकर और इस फेस तो असर्टेन वेदर इट कैन पास थूर अपटिकुलर स्पेस यह अपने चेहरे के उन मूचों का इस्तिमाल करता है और इससे पता लगाता है कि इस अपके पास से कौन सी चीज़ गुजरी है किस या उसके कौन सी चीज के पास से गई है विसकस और इट्स फोर लेक्स हेल्प तो गेट इन्फरमेशन अबाट दा कैप्चर प्रे अगले पैर के पास जो इसके जो कहा जाए कि बाल होते हैं ये उसके वहाँ पे वो सेंसर्स का काम करते हैं और शिकार को पकड़ने में इसकी साहता करते हैं और इसका नाम है कैट थर्ड इस आइस कें मूव इंडिपेंडली हैंस इट कैन सी इन तो डिफेरेंट डिरेक्शन इसकी आखे अपने पूरी तरीके से इंडिपेंडनेंट है पूरी आखे इधर से इधर गुमा सकता है किसी भी डिरेक्शन में सैमिल्टेनियसली विदाउट टर्निंग इट्स एड़ अपने सर को बिना पीछे घुमा या इधर अपनी आखो को वो पूरी तरीके से वो घुमा लेता है इससे इसकी मदद मिलती है अपने शिकार होने से बचने के लिए और अपने शिकार को पकड़ने के लिए और इसका नाम है कैमेलियन फोर्थ इसके जो भुजाओं पे जो है आखे होती हैं आई पॉर्ट होते हैं जिससे वो लाइट के प्रतीवो काफी ज़्यूदा सेश्टिव होती है इसकी सहयता से वो रौशनी और रौशनी में बदलाव को महसूस कर सकता है और इसका नाम है स्टारफिश फिफ्ट इसके पैरों के पास खास बाल होते है तेट हैल्प इट टो टेस जिससे वो स्वाद महसूस कर सकता है और जब वो किसी फूल पर बैठता है तो वो पता लग जाता है कि इससे वो रस पिये या ना पिये और इसका नाम है बटरफलाई तितली इस के पूँच पे लगभग कोई भी बाल नहीं होते इस स्नाउट हैज मैनी सैंसरी नव्स लेकिन इसके जो थूथन जिसे कहते हैं मूँग की तरफ जो आगे की तरफ निकला होता है उसको उसमें बहुत सारी नसे होती है and hence is extremely sensitive to the minute difference in touch and texture और इस sensors की वज़ा से वो थोड़े से थोड़े भी चीजों को वो तुरंत महसूस कर लेता है और इसका नाम है मोल Your next topic is marine life समुंदरी जीव या समुंदरी जीव जित्तों रहते हैं उनके जीवन के बारे में Let's read about this Creatures living in the sea have different shapes समुंदर में रहने वाले अलग अकार के जीव जनतों पाई जाते हैं Size and colors अलग अलग रंगों में और अलग अलग आकार में They are well adapted to their surroundings और ये सभी जो है अपने आस पास जो रहते हैं उसमें अच्छे से ढल जाते हैं रहने वाले ये जीव है For example, fish are adapted to live in icy waters और मचलियों ने अपने आप को बेहद ठंडे पानी में भी जीना सीखा है And in coastal areas on coral reefs on the surface of the sea and in ocean beds सिर्फ ठंडे पानी में नहीं बलकि coastal areas यानि की किनारिय तटी छेतरों में Coral reefs यानि की जो समंदरी चटाने होती हैं उन पे And the surface of the sea and ocean beds और बिलकुल जो उपरी उथली जगा होती है सर्फेस जो समंदर की उस पे और गहराई में भी आईए जाने इन सभी marine जीव के बारे में It is the weirdest looking sea creature ये दिखने में बहुती अजीब सा जीव है समंदरी जीव है It is just a lazy as it looks and sounds ये बिलकुल सुस्ट सा दिखने वाला और वैसी आवाज में निकालता है It barely expands any energy ये शायथी कभी ये बहुत जादा अपने आपको हिलाता डुलाता है Even while eating, it only gobbles up whatever just happens to be floating by इसे जब खाना होता है तो वो सिर्फ अपने मूँ को चला लेता है और जो भी तैर्थी चीज़ के पास से जाती है और इस तरीके से भोजन करता है और इसका नाम है ये देखिए ये जीव है बिलकुल दिखने में जीव सा है और इसका नाम है blob fish Second This strange creature is found at the great barrier reefs ये अजीव से दिखने वाले जीव जो है ये great barrier reefs पर पाए जाता है lizard island जो lizard island है उसके पास इट लिवस इन अ ट्यूब ये एक ट्यूब नुमा जगा पर रहता है इट कें बिड्रॉव इस tree-like crowns और इसका जो शेप है बिलकुल से जब कोई से छेड़ता है तो अपने आपको बिलकुल पेड जैसा बना लेता है its spiral branches are actually its breathing and feeding apparatus इसकी जो रीड़क वाली जो हड़ी होती है वो actually असल में वो सांस लेने के लिए और खाने का साधन है वो तरीका है वो उसका और इसका नाम है Christmas tree worm ये देखे Christmas tree worm ये है Third It has flamboyant coloration All its color come from the soft part of its body ये एक colorful जीव है समंदरी और ये सारी जो इसके जो colors है वो इसके शरीड के बिलकुल soft part से आते है Which envelops its shell unless it is threatened और ये अपने shell के अंदर चला जाता है अगर इसे कोई छेड देता है और इसका नाम है Flamingo Tongue snail ये है Fourth It is found along the southern west coast of Australia ये आउस्टेलिया के southern western coastal ये तर्टी चेत्र पाए जाता है It uses its fins ये अपने पर मतलब जिससे तैरता उसका इस्तमाल करता है Not only to propel itself through water ना सिल्फ बलकी पानी में तैरने के लिए But also as camouflage बलकी अपना रूप बदलने के लिए बिल्कुर अपने रंगत को बदल देने के लिए It resembles a piece of drifting seaweed ये बिल्कुर अपने आपको seaweed के रूप में बदल सकता है और इसका नाम है Leafy Sea Dragon ये देखिए It is found in the Gulf of Mexico ये Gulf Mexico के खाड़ी छेतर में पाया जाता है Related to jellyfish ये jellyfish की परजाती का होता है It gets its name from the flower of the same name इसको ये नाम मिला इसी के रूप रेखा के नाम के एक पूल से और इसका नाम है Venus Fly Trap Sea and Moon ये देखिए Venus Fly Trap Sea and Moon Last It tends to like a hovercraft दिखने में ये hovercraft के समान होता है When it's moving along जब वो चलता है It excludes a poisonous toxin from the mucus और ये परे शरीर से एक तरल चिपचिपा और जहीला पदार छोड़ता है अपने तौचा से It tends to make a very distinct grunting noise when it is captured और जब ये पकड़ में आए डाता है तो ये अजीब सी आवास अपने मुह से निकालता है और इसका नाम है ये देखिए इसका नाम है और लोग्हॉर्ण चावफिश So that's all for today's study I hope you all well understand Thank you and have a nice day God bless you all